इंडिया की स्मार्ट टीवी मार्केट का साइज क्या होगा? अगर आपको कुछ इंटरेस्टिंग स्टैट्स बताऊं ना तो 2022 में इंडिया की स्मार्ट टीवी मार्केट की वैल्यू थी 9.88 billion US dollars and this is growing at a compound annual growth rate of 16.7 percent. साफ साफ शब्दों में बोलूं तो 2030 तक इंडिया के 80 टू 85 परसेंट हाउस होल्ड्स में आपको एक स्मार्ट टीवी जरूर देखने को मिलेगा। लेकिन अभी भी बहुत सारे ऐसे घर हैं और ये जो छह सात साल की जर्नी है ना, इसके बीच में भी बहुत सारे ऐसे घर हैं जहां पर स्मार्ट टीवी नहीं है। वो अभी भी या तो अपने स्मार्टफोन से मल्टीमीडिया एक्सेस करते हैं, इंटरनेट एक्सेस करते हैं, नहीं तो जो पुराना टीवी होता है और केबल टीवी नेटवर्क होता है वहां से वो इंफॉर्मेशन लेते हैं। उन लोगों के लिए ना एक टीवी स्टिक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट है and this is the all new Xiaomi TV Stick 4K। 4K means 4K resolution. इस टीवी स्टिक का प्राइस है four thousand nine hundred ninety nine rupees, जो थोड़ा सा कॉस्टली है, लेकिन वो बिल्कुल वाजिब है अगर आप इसके फीचर्स के बारे में सुनेंगे और उनको समझेंगे। इस टीवी स्टिक में आपको डॉल्बी एटमॉस और dolbyvision मिलता है, प्रोवाइडेड that अगर आपके घर पे जो टीवी है वो dolbyvision और dolbyatmos को सपोर्ट करता है तो इस 4K TV stick से आपको जो आउटपुट मिलेगा विजुअली एंड सुनने का जो ऑडियो आउटपुट मिलेगा वो बहुत ही ज्यादा इंप्रेसिव मिलेगा। अब अगर आपके घर पे 4K TV नहीं है तो क्या आपको ये टीवी स्टिक लेना चाहिए? इस बात का जवाब दूंगा आपको मैं फुल वीडियो में। और अभी एक और चीज आपको मैं बताना चाहूंगा जो बहुत important, I think one of the most important thing for this particular product, वो है Xiaomi का पैच वॉल यूआई। Xiaomi का जो कंटेंट डिस्कवरी इंजन है जिसको हम पैच वॉल यूआई कहते हैं, वो अभी तक रिजर्व था Xiaomi and Redmi smart TVs के लिए, लेकिन with the help of this Xiaomi TV Stick 4K आप उस कंटेंट डिस्कवरी इंजन को किसी भी ब्रांड की टीवी पे एक्सेस कर पाएंगे। यानी कि अगर आपके पास घर पे ओनिडा का टीवी है, कोडेक का टीवी है, सैमसंग का टीवी है, इनफैक्ट सोनी का टीवी है और वो एक बहुत अच्छा यूनिट है, लेकिन उसकी, उसका जो सॉफ्टवेयर है ना वो आउटडेटेड हो चुका है और आप चाहते हैं कि उसके अंदर एक नया एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम आ जाए, तो आप इस टीवी स्टिक को ले सकते हैं। उसका यूजर इंटरफेस बिल्कुल चेंज हो जाएगा, उसके अंदर आपको Xiaomi का पैच वॉल यूजर इंटरफेस भी मिल जाएगा। तो जल्दी से इस टीवी स्टिक की Unboxing करते हैं, चेक करते हैं कि बॉक्स के अंदर Xiaomi क्या प्रोवाइड करता है, फिर बात करेंगे इस टीवी स्टिक के फीचर्स एंड Performance के बारे में।
बॉक्स के ऊपर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, जैसे कि ओटीटी एप्लीकेशन का डेटा, dolbyvision है, dolbyatmos, इस स्टिक को आपको सेटअप कैसे करना है, 4K HDR ये सपोर्ट करती है। उसके अलावा इसके अंदर आपको क्या मिलता है वो भी बॉक्स के ऊपर लिखा हुआ है। जल्दी से इसको अनबॉक्स करते हैं। सबसे पहली चीज आपको मिलता है यहाँ पे एक रिमोट कंट्रोलर। अभी वही रिमोट कंट्रोलर है जो आपको Xiaomi और Redmi की स्मार्ट टीवीज के साथ भी मिलता है। बहुत ही कमाल का रिमोट कंट्रोलर है ये, because काफ़ी इजी टू यूज़ है। यहाँ पर आपको सारे इंपॉर्टेंट बटन्स जो हैं वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। इसको एक बार साइड पे रखते हैं, चेक करते हैं बॉक्स के अंदर और आपको क्या चीज़ें देखने को मिलेंगी।
पूरा कंप्लीट सेटअप आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, यानी कि टीवी स्टिक जो कुछ इस तरीके की आपको दिखाई देगी। अच्छी क्वालिटी की टीवी स्टिक है, लेकिन इसके डिज़ाइन से इतना डिफरेंस पड़ता नहीं है because ये बेसिकली क्या है ना, टीवी के पीछे ही जाके लगती है। But overall I think design काफ़ी ठीक ठाक है, बिल्ड क्वालिटी और जो मटेरियल है वो अच्छा यूज़ किया गया है। इसको साइड पे रखते हैं और यहाँ पे आपको एक H D M I Ethernet cable मिल जाएगी, जिससे, जिसकी हेल्प से आप इसको टीवी के पीछे लगा सकते हैं। कभी कभार क्या होता है ना, टीवी हमने वॉल माउंट की होती है, तो आपको क्या करना है, आपको ये टीवी स्टिक यहाँ पर लगानी है और ये वाला जो एच डी एम आई पोर्ट है ये आप टीवी में लगाएंगे। उसकी वजह से क्या होता है ना, थोड़ा सा आपको एक्सटेंशन मिल जाएगा, एक एक्सटेंडेड केबल आपको यहाँ पे मिली है ताकि आप इजीली इसको सेटअप कर सकें। इसके अलावा इस यूएसबी स्टिक को पावर करने के लिए आपको यहाँ पर एक डेटा केबल दी गई है। ये माइक्रो यूएसबी डेटा केबल है और यहाँ पर आपको एक पावर एडेप्टर भी बॉक्स के अंदर ही मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है, टीवी के साथ जो प्लग होगा ना, उसमें आपको ये एडेप्टर लगाना है। आप इसको यहाँ पर लगाएंगे और ये जो माइक्रो यूएसबी पोर्ट है ये आप लगाएंगे इस टीवी स्टिक में यहाँ पर। इसको मैं एक बार रिमूव करता हूं। कभी कभार क्या होता है, कुछ लोग टीवी से ही स्टिक को पावर करते हैं, वैसा आप ना कीजिएगा because उससे ना प्रॉपर आउटपुट नहीं मिल पाता और कभी कभार फ्लिकरिंग इशू आ सकता है, कभी कभार ऐप्स ठीक से रन नहीं करेंगी या आपकी जो स्टिक है वो रीस्टार्ट हो जाएगी, तो आउटपुट आपको अच्छा नहीं मिलेगा। बेहतर यही है कि आप जो स्विच है अडेप्टर आप उसी में लगाएं जो वॉल के ऊपर आपका स्विच लगाओ, ताकि प्रॉपर आउटपुट मिल सके इस टीवी स्टिक को। अगर आपने वॉल माउंट नहीं किया हुआ, टेबल स्टैंड पे टीवी को रखा हुआ है, तो आप इजीली आप इसको लगा सकते हैं एच डी एम आई पोर्ट में और इसको अडेप्टर को आप सॉकेट में लगाएं और अपनी स्टिक को आप पावर करें। अब जल्दी से सेटअप करते हैं इसको और चेक करते हैं कि फीचर्स क्या मिलने वाले हैं और Performance कैसी आपको मिलने वाली है। अब क्योंकि मैंने टीवी को वॉल माउंट किया हुआ है तो एच डी एम आई पोर्ट को एक्सेस करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम मुझे ज़रूर हुई, लेकिन क्योंकि बॉक्स में आपको एक एक्सटेंडेड केबल मिलती है उसकी वजह से इसको टीवी स्टिक को लगाना इतना डिफिकल्ट नहीं रहा। मैंने उस एक्सटेंडेड केबल को टीवी के एच डी एम आई माउंट में लगाया और टीवी स्टिक को उस केबल में अटैच किया। उसके बाद माइक्रो यूएसबी केबल मैंने यहाँ पर अटैच करी, जो भी आपको पोर्ट दिया गया है इस स्टिक के ऊपर, और उस कोड से मैंने पावर एडेप्टर में यहाँ पर सॉकेट में लगाया और टीवी स्टिक को स्विच ऑन किया। अभी जो आप टीवी पे इंटरफेस देख रहे हैं वो है एलजी का वेब ओएस इंटरफेस और ये एयर माउस फीचर को सपोर्ट करता है। काफ़ी अच्छा इंटरफेस है, लेकिन इसमें कुछ एप्लीकेशंस को ये टीवी सपोर्ट नहीं करती और it's very different from the regular Android TV that you get in the Indian market और ग्लोबली। अब हम क्या करेंगे, हम एच डी एम आई फीचर पे जाएंगे और हम जो हमने स्टिक लगाई है हम उसको एक्टिवेट करते हैं। Xiaomi TV 4K stick boot up होते ही आपको एंड्रॉयड डिस्कवरी यूआई देखने को मिलेगा। सबसे पहले हम सेटिंग्स में जाके चेक करते हैं कि यहाँ पर आपको कितनी स्टोरेज प्रोवाइड की गई है और आपको कौन सा सॉफ्टवेयर वर्जन यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो अबाउट सेक्शन में जाके हम चेक करते हैं। यहाँ पर आपको दिखेगा एंड्रॉयड 11, यानी कि ये latest Android 11 TV operating system पे रन करता है। और हमारे यहाँ पे जो सिक्योरिटी पैच दिया गया है वो है जनवरी 5 2023 का सिक्योरिटी पैच। तो अभी मार्च चल रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको जनवरी का सिक्योरिटी पैच दिया जाता है जब आप ये बूट अप करते हैं। तो एक बार हम सिस्टम अपडेट में जाके चेक करते हैं कि कोई अपडेट आया हुआ है कि नहीं। सो अभी हमारा सिस्टम जो है, यानी कि जो टीवी स्टिक है, ये अप टू डेट है। इसके बाद जो भी अपडेट आएगा उसकी Performance आपके साथ एक बार मैं ज़रूर शेयर करूंगा। अब चलते हैं बैक टू the interface, लेकिन उससे पहले एक चीज़ और मैं आपको दिखाना चाहूँगा। डिस्प्ले एंड साउंड में आपको स्क्रीन रेजोल्यूशन का भी एक ऑप्शन मिल जाएगा और डिस्प्ले मोड को आप 4K eight 60 hertz पे रन कर सकते हैं, जो कि मैक्सिमम कैपेबिलिटी है इस स्टिक की। इसके बाद आप स्क्रीन पोजीशन और H D M I C E C, system sounds और एडवांस्ड साउंड सेटिंग का भी आपको ऑप्शन मिलता है, जिसमें आप ऑटोमेटिक को सिलेक्ट करें, जो मैं रिकमेंड करता हूं आपको। लेकिन अगर आप, अ, अगर आपने साउंड बार कनेक्ट किया हुआ है तो आप पास थ्रू भी, अ, सिलेक्ट कर सकते हैं। चलिए बैक टू द इंटरफेस, और यहाँ पे हम आपको दिखाएंगे कि क्या इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। So this is the stock Android Discovery UI interface जो Xiaomi TV Stick आपको प्रोवाइड करती है। काफ़ी स्मूथ है, मुझे अभी तक कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं हुई। यूजर इंटरफेस बहुत स्मूथ है, कोई लैग नहीं है। और यहाँ पे आपको डिस्कवर का सेक्शन मिल जाएगा। आप पर्सनलाइज्ड रिकमेंडेशन यहाँ पर सेटअप कर सकते हैं अगर आपने अपनी जीमेल आईडी से साइन अप किया हुआ है। होम पे आपको जो भी आपकी एप्लीकेशंस हैं वो देखने को मिल जाएंगी। अगर आपने नेटफ्लिक्स साइन किया हुआ है, जिसकी आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा नेटफ्लिक्स रिकमेंड्स फॉर रोहित, तो यहाँ पर आपको जो भी रिकमेंडेशंस हैं मेरी आईडी से लॉग्ड इन हुए तो वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी। आपकी अगर आपने अपनी आईडी से लॉग इन किया है तो आपका जो रिकमेंडेड कंटेंट है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। YouTube music, Prime Video, Google Play, तमाम जो भी आपको एंड्रॉयड टीवी में मिलता है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। आप चैनल, आप स्क्रीन को कस्टमाइज भी कर सकते हैं, चैनल्स को आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। और यहाँ पर एक बहुत अच्छी चीज आपको देखने को मिलेगी, वो है Xiaomi का टीवी प्लस एप्लीकेशन। ये यूजुअली Xiaomi के टीवीज में आता है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसमें बहुत ज़्यादा कंटेंट है और इंटरेस्टिंग कंटेंट है, आपको नॉर्मल चैनल्स की तरह वो देखने को मिलेगा, आप उसको चेक कर सकते हैं। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको ज़रूर चेक करना चाहिए। डिफरेंट डिफरेंट चैनल्स हैं यहाँ पे, लाइफस्टाइल, एंटरटेनमेंट। ये एक मुझे लगता है कि मिनी सीडीई है, यानी कि मिनी कंटेंट डिस्कवरी इंजन है, जो पैचवॉल में अगर आप नहीं भी जाते तो भी आपको एक एप्लीकेशन के अंदर बहुत सारा कंटेंट और काफी अच्छी तरीके से सेगमेंटेड है। जैसे कि स्पोर्ट्स एंड आउटडोर में आप जाके कंटेंट चेक कर सकते हैं, साइंस एंड नेचर में आपको ट्रैवल एक्सपी, वाइल्ड अर्थ और कुछ और चैनल्स भी देखने को मिल जाएंगे। कॉमेडी में भी आपको बहुत सारे चैनल्स देखने को मिलेंगे। तो I think अगर आप पैचवॉल नहीं भी यूज कर रहे हैं ना, इस एप्लीकेशन को आप जरूर चेकआउट कीजिएगा, मस्ट चेकआउट एप्लीकेशन। अब चलते हैं Xiaomi के PatchWall content discovery engine में, और इसको बूटअप होते ही आप देखेंगे कि बहुत ज्यादा वाइब्रेंट है यूजर इंटरफेस, काफी बड़ी टाइल्स आपको मिल जाएंगी होम स्क्रीन पे। और इसमें सबसे अच्छी बात यह है ना कि कंटेंट बहुत ही अच्छे तरीके से डिवाइड किया गया है। यहाँ पर आपको इंडिया टॉप टेन का एक सेक्शन दिख जाएगा, लाइव न्यूज का आपको सेक्शन दिख जाएगा, trending, recently added, movies by language, यानी कि लैंग्वेज के अकॉर्डिंग मूवीज को सेगमेंट किया गया है, तो आपको इजीली इंग्लिश, तेलुगु, तमिल, मराठी, पंजाबी बहुत सारी मूवीज देखने को मिल जाएंगी अलग अलग वर्नैकुलर लैंग्वेजेस में। उसके बाद आपको पॉपुलर मूवीज का एक सेक्शन मिलता है, और इसमें जो आप मूवीज देख रहे हैं ना, यहाँ पर जो भी कंटेंट आपको देखने को मिल रहा है, ये आपकी जो ओटीटी एप्लीकेशन है वहां से फेच किया गया है। तो आपने जो भी ओटीटी एप्लीकेशन में साइन इन किया होगा वो सारा कंटेंट आपको पैचवॉल यहाँ पर शो करेगा, और आपको इंडिविजुअल ओटीटी एप्लीकेशंस में जाने की जरूरत नहीं है, आप सब कुछ यहीं से एक्सेस कर सकते हैं, जो बहुत ईजी है और बहुत ज्यादा यूजफुल है। उसके बाद आपको short films, friendship movies, just for kids, I M D B, I M D B की भी जो रेटेड मूवीज हैं वो भी आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगी, top Hindi movies, Hollywood favourites, बहुत सारा कंटेंट है आपके यहाँ पे देखने के लिए और बहुत अच्छे तरीके से उसको एक कैटलॉग में डाला गया है। उसके बाद टॉप सेक्शन पे अगर आप जाएंगे होम स्क्रीन पे ही, तो आपको यहाँ पर भी movies, shows, music, live, sports, kids, ये भी सेक्शन देखने को मिल जाएगा। तो ये बहुत अच्छा किया Xiaomi ने कि उन्होंने अपनी टीवी स्टिक में पैचवॉल यूजर इंटरफेस को डाल दिया, ताकि अगर आपके पास Xiaomi का टीवी नहीं भी है तो भी आप उनका कंटेंट डिस्कवरी इंजन यानी कि पैचवॉल को किसी भी और टीवी पर इजीली एक्सेस कर पाएंगे। अब एक बार काम करते हैं, स्टोरेज में जाके चेक करते हैं, because I think एक ही डिसअपॉइंटमेंट मुझे लगी इस टीवी स्टिक से कि यहाँ पे जो स्टोरेज दी गई है वो थोड़ी सी कम है। I think यहाँ पर एटलीस्ट Xiaomi को 4999 के प्राइस पॉइंट में ना एट जीबी स्टोरेज से ऊपर जाकर सिक्सटीन जीबी स्टोरेज जरूर देना चाहिए था, because यहाँ पे आप चेक करेंगे ना तो आपको यूजेबल स्पेस जो है वो सिर्फ फाइव पॉइंट टू जीबी मिलता है। अब फाइव पॉइंट टू जीबी कम नहीं है अगर आप सिर्फ ओटीटी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं, जैसे कि प्राइम वीडियो, नेटफ्लिक्स और यूट्यूब वगैरह। अगर आप सिर्फ ओटीटी एप्लीकेशन देखते हैं और यूट्यूब म्यूजिक आपने इंस्टॉल कर लिया, डिज्नी प्लस हॉटस्टार कर लिया, या एक दो एप्लीकेशन जैसे कि प्लेक्स आपने इंस्टॉल कर लिया, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन गाइस अगर आप गेमिंग के शौकीन हैं और आपके पास एक डेडिकेटेड गेमिंग कंट्रोलर है और आप एसफॉल्ट 8 जैसी कार रेसिंग गेम्स इंस्टॉल करना चाहते हैं और खेलना चाहते हैं अपने सिस्टम पे, अपने टीवी पे, तो आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम होने वाली है because TV की स्टोरेज सिर्फ एट जी बी है, जिसमें से यूजेबल स्पेस आपको फाइव पॉइंट टू जी बी मिलने वाला है। देखिए Performance में कोई लैग नहीं है, लेकिन अगर आप गेम्स वगैरह इंस्टॉल करेंगे तो हो सकता है आपको थोड़ा सा Performance में सेक्रीफाइस देख, देखने को मिले और वहाँ पे Performance मुझे लगता है कि और ज़्यादा इंप्रूव हो सकती थी अगर Xiaomi यहाँ पर सिक्सटीन जी बी की स्टोरेज प्रोवाइड करता। I think next जो Xiaomi की टीवी स्टिक होगी या Xiaomi जो अब नेक्स्ट प्रोडक्ट लाइन लेकर आएगा अपनी टीवीज का, उनमें सिक्सटीन जी बी या थर्टी टू जी बी की स्टोरेज ज़रूर होनी चाहिए। आ, अभी तक जितना भी मैंने यूज़ किया है मुझे कोई प्रॉब्लम फेस नहीं हुई, लेकिन आगे जाके हो सकता है कि Performance थोड़ी सी डाउनग्रेड हो जाए, बट आ, उसके लिए एक सेपरेट वीडियो मैं बनाऊंगा जब मैं इसको थ्री मंथ्स या सिक्स मंथ्स तक कंटिन्यूसली यूज़ करूंगा, तब मैं आपको बताऊंगा कि Performance कैसी है इस टीवी स्टिक की in the longer run. Overall I think सारे फीचर्स आपको जो भी एक एंड्रॉयड टीवी में चाहिए वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। अब जल्दी से एक बार नेटफ्लिक्स पे जाते हैं और कुछ कंटेंट स्ट्रीम करके देखते हैं कि क्वालिटी कैसी है। अब कंटेंट स्ट्रीम करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो टीवी है ये एलिस्टा का टीवी है जो एलजी के वेब ओएस पे रन करता है। ये इसका यूजर इंटरफेस काफ़ी अच्छा है, मैं आपको एक बार उसका छोटा सा डेमो दे दूंगा। आ, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये टीवी में ना dolbyvision और dolbyatmos सपोर्ट नहीं है, तो लेकिन इस स्टिक में आपको dolbyvision और dolbyatmos सपोर्ट जरूर मिल जाएगा। अब कमाल की बात यह है कि इस टीवी पैनल में आपको फोर के एच डी आर का सपोर्ट जरूर मिलता है, तो जैसे ही आप कोई भी कंटेंट प्ले करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको फोर के एच डी आर टॉप पे आपको दिखाई देगा। और तो फोर के एच डी आर तो ये टीवी सपोर्ट करता है, ये पैनल और ये स्टिक भी, तो कंटेंट आप उसको स्ट्रीम कर सकते हैं और क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। I hope अगर आपके पास dolbyvision और dolbyatmos का सपोर्ट है ना, इस टीवी में नहीं है जो आप अभी देख रहे हैं स्क्रीन पे, अगर होता तो यहाँ पर आपको आ, क्योंकि वेडनेसडे जो सीरीज है वो सपोर्ट करती है dolbyvision, तो यहाँ पर आपको dolbyvision का एक टैग मिल जाता, वो यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको नोटिस करना पड़ेगा और ध्यान में रखना होगा जब भी आप कोई भी टीवी स्टिक परचेस करें। देखिए टीवी स्टिक में आपको dolbyvision मिल जाएगा, dolbyatmos मिल जाएगा, लेकिन अगर आपका टीवी ही सपोर्ट नहीं करता तो आप टीवी स्टिक को दोषी करार नहीं कर सकते, क्योंकि वहां पे आपको वैसा आउटपुट जो आप एक्सपेक्ट करेंगे ना वो नहीं मिल पाएगा। टीवी पैनल को सपोर्ट करना उन कंटेंट फॉर्मेट्स के लिए वो बहुत जरूरी है। लेकिन फोर के एच डी आर है और I think content four K H D R में भी इस टीवी पे मुझे आउटपुट काफी अच्छा दिखाई मिला है, देखने को मिला है। सो ओवरऑल कंटेंट एक बार आपको जल्दी से मैं दिखाता हूं कैसा लगता है।
वेरी नाइस और अगर थोड़े से इस टीवी के पैनल के जो ब्लैक वो है लेफ़्ट डीपर होते ना तो और ज़्यादा मुझे मज़ा आता कॉन्ट्रास्ट और कलर रिप्रोडक्शन में। ओवरऑल I think stick की वजह से मैं नोटिस कर पा रहा हूँ कि थोड़ा बहुत आउटपुट में भी डिफरेंस है, थोड़ा सा मुझे आउटपुट ज़्यादा अच्छा दिखाई दे रहा है। अब मेरे टीवी में प्रॉब्लम ये आ रही है कि आ, मैं इससे वॉल्यूम कंट्रोल नहीं कर पा रहा, लेकिन टीवी का जो खुद का रिमोट है आ, इसी से ही मैं सिर्फ वॉल्यूम कंट्रोल कर पा रहा हूँ। अदरवाइज जो Xiaomi ने रिमोट दिया है स्टिक के साथ, मेरे टीवी के साथ अभी तक वो सपोर्ट नहीं हुआ। एक बार मुझे चेक करना पड़ेगा। मैं इसमें वॉल्यूम बटन्स अगर प्रेस करूं तो मैं एक्सेस नहीं कर पा रहा। वो एक बार आपको देखना पड़ेगा कि आपके एंड्रॉयड टीवी पे वो सपोर्ट हो रहा है कि नहीं। But overall I think TV stick में Performance में कोई इशू नहीं है, Performance बिल्कुल स्मूथ है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि स्टोरेज में थोड़ा बहुत कंपनी को आई थिंक इस प्राइस पॉइंट में सिक्सटीन जी बी दे सकती थी कंपनी, लेकिन I think they are reserving it for their next product lineup. So overall I think एक टीवी स्टिक अगर आप मार्केट में ढूंढना चाहते हैं uh, जो 4K सपोर्ट करे और dolbyvision और डॉल्बी एच डी आप सपोर्ट करे, तो वो आपको Xiaomi TV Stick 4K में सारे फीचर्स मिल जाएंगे। मीरा कास्ट भी ये सपोर्ट करता है। और एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा कि ये जो रिमोट है, इस रिमोट में आपको ओके गूगल का भी बटन मिल जाएगा, यानी कि जो वॉइस असिस्टेंट है गूगल का, उसका बटन भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और हॉट कीज़ वगैरह भी आपको देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि Netflix, Prime Video, Disney plus Hotstar और जो भी एप्लीकेशंस हैं, अगर मैं इस पर टैप करता हूँ तो सारी एप्लीकेशंस एक बार में ऑन हो जाएंगी। इसके साथ आपको यहाँ पे एरो कीज़ वगैरह दी जाती हैं और पावर बटन तो आपको मिलता ही है। और I think overall performance ठीक है, गेम्स वगैरह भी आप प्ले कर सकते हैं। अगर आपके पास एक 4K TV है घर पे जिसका सॉफ्टवेयर जो है वो पुराना हो चुका है, तो I think आपको Xiaomi 4K TV stick ज़रूर कंसिडर करनी चाहिए।